अपने बजट में जो रेफ्रिजरेटर आए और देखने में बहुत ही सुंदर लगे तो वो रेफ्रिजरेटर हमें लेना चाहिए, वो अपने लिए बेस्ट है। लेकिन दोस्तों आपको मैं बता दूं, आप बहुत ही गलत सोच रहे हो, क्योंकि यहाँ पे जब भी आप शोरूम में एंटर करते हो तो वहाँ पे बहुत सारे रेफ्रिजरेटर लगे होते हैं, अलग अलग साइज़ के होते हैं, अलग अलग प्राइस के होते हैं और अलग अलग ब्रांड्स के होते हैं। और उसी के साथ ही साथ उसमें से किस ब्रांड की आफ्टर सेल सर्विस अच्छी है वही आपको आज के इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो ये वीडियो बहुत ही इंफॉर्मेटिव होने वाला है और मैं आपको प्रॉमिस करता हूं कि वीडियो के एंड में आप डिसाइड कर पाओगे आपके लिए एक बढ़िया सा रेफ्रिजरेटर, और इसी के साथ ही साथ कौन से रेफ्रिजरेटर को मैं रिकमेंड करता हूं वो भी आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो वीडियो बहुत ही खास होने वाला है, तो वीडियो को शुरू करते हैं। लेकिन उसके पहले अगर हमारे चैनल पर आप पहली बार विजिट किया हो तो सब्सक्राइब का बटन दबा दीजिए, घंटी बजाइए, टनटना। शुरुआत करते हैं वीडियो की। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है राकेश, आप देख रहे हो happy guide. So let's get started. तो दोस्तों यहाँ पे सबसे पहला पॉइंट आता है कि कितने कैपेसिटी वाला रेफ्रिजरेटर आपको लेना चाहिए। तो यहाँ पे 40 लीटर से स्टार्ट होते हैं रेफ्रिजरेटर और वो जाते हैं अराउंड 850 लीटर्स तक। तो यहाँ पे इस कैपेसिटी के बीच में अगर आपको डिसाइड करना है कि आपके लिए रेफ्रिजरेटर बेस्ट कौन सा है, तो यहाँ पे आपको चेक करना है कि आपके फैमिली में कितने लोग रहते हैं। अगर आप सिंगल हो तो वहाँ पे एक ही एडल्ट रहता है, तो वहाँ पे आप मिनी रेफ्रिजरेटर 40 लीटर्स या 50 लीटर्स का ले सकते हो। दूसरी तरफ बात करें जहां पे दो एडल्ट और एक चाइल्ड रहते हैं, तो वहां पे आप 150 से 250 लीटर वाला रेफ्रिजरेटर कंसीडर कर सकते हो। और जैसे जैसे फैमिली बढ़ती जाती है तो उसी के हिसाब से आप रेफ्रिजरेटर को चुन सकते हो। तो ये सारी लिस्ट है और उसी के हिसाब से आप डिसाइड कीजिए कि कितने कैपेसिटी का रेफ्रिजरेटर आपको लेना चाहिए। और दूसरा पॉइंट है यहाँ पर कि कौन से टाइप का रेफ्रिजरेटर आपके लिए बेस्ट है। तो मार्केट में बहुत सारे रेफ्रिजरेटर अवेलेबल है, सिंगल डोर, डबल डोर, इसी के साथ ही साथ ट्रिपल डोर और side by side door plus smart fridge. तो ये सारे ऑप्शंस आपको मिल जाते हैं। तो यहाँ पे आपको कैसे डिसाइड करना है, तो मैं आपको बता दूं कि सिंगल डोर रेफ्रिजरेटर में ऊपर की तरफ होता है फ्रीजर, नीचे की तरफ कुछ सेल्फ मिल जाते हैं और एट the and आपको वेजिटेबल बॉक्स मिल जाता है। और बात करें डबल डोर में, तो वहां पे आपको डेडिकेटेड एरिया दिया गया है फ्रीजर के लिए और उसमें डोर लगा होता है। उसके नीचे वाले डोर को ओपन करते हैं तो वहां पे आपको कुछ सेल्फ मिल जाते हैं और वेजिटेबल बॉक्स मिल जाता है। और बात करें ट्रिपल डोर रेफ्रिजरेटर के बारे में, तो ऊपर की तरफ आपको मिल जाता है फ्रीजर, उसके बाद नीचे का जो कंपार्टमेंट होता है वहां पे कुछ होते हैं शेल्फ, और जो एट the and आपको मिलता है बॉटम एरिया में, वहां पे आपको एक ट्रॉली टाइप का वेजिटेबल बॉक्स या फिर आपको कुछ भी डेयरी प्रोडक्ट्स रखने उसके लिए दिया जाता है। तो ये बात हो गई ट्रिपल डोर रेफ्रिजरेटर की। और अब यहाँ पे बात करते हैं साइड बाय साइड रेफ्रिजरेटर के बारे में। तो यहाँ पे आपको काफ़ी ऑप्शन मिल जाते हैं अपने वेजिटेबल्स या फिर घर के जितने भी आइटम्स है वहाँ पे रखने के लिए, और अलग अलग शेल्फ और अलग अलग कैटेगरीज में आपको देखने को मिल जाते हैं। तो आप देख सकते हो कि किस तरह से यहाँ पे आपको शेल्फ और सब ऑप्शन दिए गए हैं। और यहाँ पे आप नीचे की तरफ अगर इसको डबल डोर रेफ्रिजरेटर को ओपन करते हो तो यहाँ पे एक बड़ा सा फ्रीजर भी आपको मिल जाता है। और जैसा मैंने कहा कि मार्केट में स्मार्ट रेफ्रिजरेटर भी अवेलेबल है, तो वहां पे आपको रेफ्रिजरेटर के फ्रंट पैनल पे ही आपको एक टच स्क्रीन डिस्प्ले देखने मिल जाएगा, जिसकी मदद से आप रेफ्रिजरेटर के टेम्परेचर को कंट्रोल कर सकते हो और उसी के साथ ही फ्रीजर के टेम्परेचर को कंट्रोल कर सकते हो, चाइल्ड लॉक लगा सकते हो। तो ये कुछ स्मार्ट फीचर्स के साथ आते हैं। और दोस्तों यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट पॉइंट जो आपको मिस नहीं करना है कोई भी कीमत पे, कि कोई भी टाइप का आप रेफ्रिजरेटर ले, लेकिन एक चीज जरूर चेक कर ले कि जो उसका शेल्फ है रेफ्रिजरेटर के अंदर का वो कवर्ड होना चाहिए प्लास्टिक कोटिंग के साथ, और दूसरा वो टफ एंड ग्लास का होना चाहिए, क्योंकि अगर वो टफ एंड ग्लास का नहीं होगा और वॉश करने के टाइम आपने निकाला या फिर उसके बॉर्डर प्लास्टिक से कोटेड नहीं होंगे तो वो टूटने के डर होते हैं, तो और आपको महंगा पड़ सकता है वो चीज़। तो यहाँ पे इतने सारे टाइप के रेफ्रिजरेटर आते हैं। और अब यहाँ पे सवाल आपके मन में आता है कि कौन सा आपको लेना चाहिए, कौन सा बेस्ट है आपके लिए। तो मैं आपको बता दूं, सबसे पहले आपको ये चेक करना है कि जो रेफ्रिजरेटर आप सेलेक्ट कर रहे हो, single door, double door, triple door या फिर साइड बाय साइड, उसमें आपके किचन में कितना स्पेस है उस रेफ्रिजरेटर को रखने के लिए। तो वही हमारा तीसरा पॉइंट है। सबसे पहले आपको ये चेक करना है कि आपके किचन में या फिर जहां पे इस रेफ्रिजरेटर को आप रखने वाले हैं वहां पर कितना एम्प्टी स्पेस है, कि एक सफिशिएंट स्पेस होना चाहिए। स्पेशली आपको ये ध्यान रखना है कि डोर खुलने और बंद होने में कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। अगर ये सारी चीज़ों को अगर आपने ध्यान नहीं दिया तो मैं आपको गारंटी देता हूं आप एक गलत रेफ्रिजरेटर को चुन लेंगे। तो यहाँ पे आपको स्पेस मेजर करना है। अगर आपको स्पेस मेजर करने में प्रॉब्लम हो रही है तो आप शोरूम में जाइए, चेक आप रेफ्रिजरेटर भी चेक कर लीजिए, सब कुछ सेलेक्ट भी कर लीजिए। उसके बाद आप एक बार वहाँ के जो स्टाफ है उसको आप बोल दीजिए कि आके मेजरमेंट ले ले और आपको बता दे कि अगर ये बैठेगा तो ही आप परचेस कीजिए। तो ध्यान रखिए जहाँ पे आपको रेफ्रिजरेटर रखना है वहाँ का स्पेस कितना है वो ध्यान में रख के ही एक रेफ्रिजरेटर को परचेस कीजिए। और जब यहाँ पे आपने इतना कुछ कर लिया है उसके बाद अब बारी आती है कि उसमें दो तरह के ऑप्शन मिल जाते हैं रेफ्रिजरेटर में, जहां पे आपको एक फ्रॉस्ट फ्री रेफ्रिजरेटर देखने को मिलेगा और दूसरी तरफ आपको देखने मिलेगा डायरेक्ट कूल रेफ्रिजरेटर। तो यहाँ पे डायरेक्ट कूल मतलब समझ लो कि अगर वो जनरली आपको 10 से 12 हज़ार रुपए के आसपास मिल जाता है, लेकिन वो आपको मैनुअली फ्रिज में जो बर्फ़ जम जाती है फ्रीजर में वो आपको मैनुअली निकालनी पड़ेगी। वही एक पेन होता है इस डायरेक्ट कूल रेफ्रिजरेटर में। और दूसरी तरफ बात करें फ्रॉस्ट फ्री रेफ्रिजरेटर में, वहां पे सब ऑटोमेटिकली हो जाएगा, आपको कुछ भी करने की जरूरत नहीं पड़ती। तो यहाँ पे आपको डिसाइड करना है कि क्या आपके पास समय है एवरी 10 डेज पे ये चीज करने के लिए डायरेक्ट कूल में, कि भाई आप जाओ मैनुअली उसको प्रेस करो, बर्फ निकालो और उसके बाद निकल जाए तो उसके बाद पानी वानी सब पोछो। तो अगर इतना अगर आपके पास टाइम है तो ही आप डायरेक्ट कूल में जाइए, लेकिन आप मुझसे पूछोगे तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा फ्रॉस्ट फ्री में ही जाइए, जहां पे आपके थोड़े से पैसे बचेंगे लेकिन टाइम और टेंशन फ्री आप रहोगे हमेशा। और दोस्तों मार्केट में दो तरह के कंप्रेसर अवेलेबल है, एक जनरल कंप्रेसर और दूसरा होता है इन्वर्टर कंप्रेसर। तो दोनों में फर्क यही है कंजम्पशन का। इलेक्ट्रिसिटी कंजम्पशन जनरल वाले में ज़्यादा होगी, इन्वर्टर वाले में कम होगी। और इसी के साथ ही साथ थोड़ा सा प्राइस डिफरेंस भी आपको देखने मिलेगा। जनरल वाला थोड़ा सा सस्ता होगा, इन्वर्टर वाला थोड़ा सा महंगा होगा। लेकिन यहाँ पे जो इन्वर्टर में आप थोड़े से पैसे ज़्यादा दे रहे हो, वहाँ पे आपका जो इलेक्ट्रिसिटी का जो बिल है वो थोड़ा सा कम आएगा, इसमें थोड़ा सा ज़्यादा आएगा। तो डिसाइड आपको करना है कि कौन सा आपको लेना है। अगर आप मुझसे पूछोगे तो मैं आपको डेफिनेटली रिकमेंड करूंगा इन्वर्टर वाला आपको रेफ्रिजरेटर लेना चाहिए। और दोस्तों जब हम बात कर रहे हैं इलेक्ट्रिसिटी कंजम्पशन के बारे में, तो स्टार रेटिंग को हम लोग कैसे बोल सकते हैं? तो मार्केट में 1 स्टार का भी रेफ्रिजरेटर आपको मिल जाएगा और 5 स्टार का भी मिल जाएगा। तो यहाँ पे 5 स्टार वाला जो है वो साल का तकरीबन 1700 से 1800 रुपए की सेविंग करता है, और थोड़ा सा 4 स्टार लेंगे तो वहाँ पे भी आपको थोड़ा सा प्राइस कम हो जाएगा। तो अगर आपको बिल बचाना है आपके इलेक्ट्रिसिटी का, तो वहाँ पे मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप 5 स्टार वाले रेफ्रिजरेटर के साथ ही जाइए। और दोस्तों अब बात करते हैं कि कौन से ब्रांड का रेफ्रिजरेटर आपको लेना चाहिए। तो देखिए दोस्तों मार्केट में तो बहुत सारे ब्रांड है, तो इसमें समझ में नहीं आता कि कौन से ब्रांड का हमें लेना चाहिए। लेकिन मैं आपको रिकमेंड करता हूं कि आप LG, Samsung, Panasonic, Hitachi, ये 4 ब्रांड के साथ जा सकते हैं, जो आपको एक बढ़िया रेफ्रिजरेटर तो देंगे ही, साथ ही साथ आपको एक अच्छी आफ्टर सेल सर्विस भी मिलती है। तो ये चीज़ बहुत ही मैटर करती है। जब आप 15 से 20 हज़ार या उससे भी महंगे वाला रेफ्रिजरेटर लेंगे तो आपको एक अच्छी आफ्टर सेल सर्विस आप उसके लिए डिजर्व करते हो। तो ये सारे ब्रांड्स आपको देंगे। जो बेस्ट रेफ्रिजरेटर है उनकी जो बाइंग लिंक है मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दे रहा हूँ, वहां से आप जाके चेकआउट कर लीजिए और आप वहां से रेफ्रिजरेटर को परचेस कर सकते हो। अगर आपका प्लान है रेफ्रिजरेटर को ऑफलाइन लेने के लिए और आप ये वीडियो मुंबई से देख रहे हो तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा जरूर आप मिलन इंटरप्राइजेस को चेक कीजिए। वहां पे आपको बहुत ही बढ़िया बढ़िया डील्स और रेफ्रिजरेटर मिल रहे हैं अच्छे प्राइस पे। और उस शॉप का जो एड्रेस है मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दे रहा हूं, वहां से आप जाके विजिट जरूर कीजिए। तो दोस्तों यही थे सारे पॉइंट्स जो आपको ध्यान रखने एक रेफ्रिजरेटर लेने के लिए। अगर आपका कोई भी सवाल, सुझाव, राय हो तो लिखिए कमेंट सेक्शन में, कोशिश करेंगे आपके सारे सवालों का जवाब दे। और अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगा है तो एक लाइक जरूर करके जाना, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को। मैं आपको मिलता हूं अगले वीडियो में। Till then keep smiling and keep watching Happy Guide. Bye bye.